नियू अप्सरा जोईलर्ज 63 सालों से आपकी सेबा में समर्पित हमारे यहां आपको मिलेगी हीरे सोने चांदी के आभूसणों की आकरसक स्रंखला तो पता याद रखें नियू अप्सरा जोईलर्ज परकोटा तिराहा सागरमधि प्रदेश एक मुर्दा चिता पर जैसे ही लेटा बैसे ही उठ गया और मुझ से ओम-ओम का उच्यानन निकालने लगा फिर गया समसान घाट में हर कंप मच गया आनन फानन में मुर्दे की हार्ड की पंपिंग की गई और फिर उसे चिता से हटा कर काल में बैठाया गया यह तस्बीर मद सब्सक्राइब के समसान घाट से आई हैं जाए एक मुर्दा चिता पर बैठ किया इसके बाद हंगामा हुआ आनन फानन में उसे हॉस्पिटिल ले जाए गया जहां डाक्टर ने उसे मित्त गोसित कर दिया वोडी को लेके गाए तो मतलब क्या है गवर्मेंट हॉस्पिटल अनिल जेन नाम के इस मिर्दक के अचानक जिन्दा होने से असोक नगर में हरकंप मत लिया उसे कोरोना था और वह गंबीर हालत में था आज उसके निरंद के साथ उसकी बोडी समसान घाट लाई जैसे ही उसे चिता सहीया पर लिटाए गया परीजनों का डावा था कि अचा इसां से चर रही थी उनमें जान थी आप ये बताईए ये आपको कहते पता चला की मतलब जा रहे थे लखणियों पर आवा जाए अंदर दिल दड़कने लगा दिल दड़क रहा अभी भी दड़क रहा है अच्छा आपका क्या नाम है रिशी जैन आपके पापा जी है तो यह कैसे गलती किस ने मरत को सद किया है अच्छा लेकिन डाक्टरों का दाबा है कि मरत ही गए थे और अभी विम्रत ही है कजुंग के रहा हैं कि सांस आ रही है रूक्ता मना करते हैं आप आई होई आप आप बात को समझो ईसी जी फिलेट आई आई मैंने देखी हो मत बडएस देश में कोरोना के चलते ऐसे कई केसा हैं जहां मरे हुए सरीर में अचानक जान आई और हंगामा हुआ असल में प्रिशासन की ये लापरवाही है कि अगर कोई पेशेंट आई सीउ या हॉस्पिटल के जन्रल वार्ड में है और उसकी हाल अतकर जाना खराब है तो डाक्टर सोचते हैं कि बैच खाली हो जाना चाहिए इसी चक्रम कई पेशेंटों का दम नहीं निकल पाता और उन्हें मृत घोशित कर दिया जाता है ऐसे आरोग कई बार हॉस्पिटल पर लग चुके हैं बाहराल एक मुर्धा के जिन्दा होने उचिता पर बैचने के मामले में गर्देश में संसनी फैल गई हरियों भारगव सागर एक्सप्रेस नियूज असोख नगर अगर एक्सप्रेस नियूज के वीडियो अगर आप यूटूब पर देख रहे हैं तो उसे सब्सक्राइब कीजिए और अगर यही वीडियो आप फेस्पुक पर देख रहे हैं तो उन्हें लाइक कीजिए और अगर आप कमेंट लिखना चाहते तो कमेंट भी लिखिए और हम इश्वर से प्रात्ना करते हैं, नमस्कार.